Welcome to ASC Mastermind. आज हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ की हिस्ट्री का चैप्टर फोर्थ, ठीक है, और ये इसका पार्ट थ्री है। इससे पहले मैंने बनाया था और बीच में वीडियो मैंने बनाना बंद कर दिया था क्योंकि political science पे अच्छा रिस्पांस आ रहा था, तो मैं political science के वीडियो पर ज़्यादा फोकस कर रहा था, ठीक है। लेकिन मैं फिर से हिस्ट्री जो है, हिस्ट्री की वीडियो लेके आया हूँ, ठीक है, और मैं बहुत जल्द इसको भी कंप्लीट करवाने वाला हूँ। तो वीडियो को बस पूरा देखिए और रिस्पॉन्स अच्छा मिलना चाहिए, ठीक है। आप लाइक ज़रूर कीजिए और पूरा वीडियो देखिए, तो मैं मोटिवेट होता हूँ आगे और भी वीडियो बनाने के लिए, ठीक है। तो पूरी वीडियो ज़रूर देखिए, आपको एक एक चीज़, एक एक टॉपिक अच्छे से समझाने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, उसके बाद का टॉपिक है मूर्तिकला। अब है टॉपिक मूर्तिकला। तो इसमें हमें पढ़ना है कि किस तरह से बौद्ध से जुड़ी मूर्तियाँ थीं और उसकी क्या-क्या विशेषताएँ थीं, ठीक है। मूर्तिकला की विशेषता देखते हैं। इसमें पत्थर से गढ़ी कथाएं हैं, उपासना के प्रतीक हैं, लोक परंपराएं हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इसी में आती हैं मूर्तिकला में। तो देखते हैं पहले पत्थर पे गढ़ी कथाएं, इसका क्या मतलब था, इस टॉपिक में क्या बताया गया। तो देखिए, ये जो पत्थर है इस पर कथा गढ़ी हुई है। कहने का मतलब ये है कि ये कहानी है और उस कहानी को दृश्य रूप दिया गया है यहाँ पर, ठीक है। उन दृश्यों को यहाँ पर बना के दिखाया गया है। तो एक कहानी है, वो क्या है मैं अभी आपको बताता हूँ। देखिए, पत्थर पर गढ़ी कथा, तो इसमें क्या है कि इतिहासकारों ने सांची के इस स्तूप का गहराई से अध्ययन किया और बताया कि वेसांतर जातक से लिया गया ये दृश्य है। यानी जब इस सांची के तोरण द्वार से जब ये मिला मूर्तिकला, तो इस मूर्तिकला को जब अध्ययन किया गया, इस मूर्ति को जब अध्ययन किया गया तो पता चला ये वेसांतर जातक से लिया गया एक दृश्य है। वेसांतर जातक की कई सारी कहानियाँ हैं। तो इस पत्थर पे जो गढ़ी कथा है वो कथा ये है कि यह कहानी एक ऐसे दानी राजकुमार की है, ठीक है, एक राजकुमार की है जिसने अपना सब कुछ ब्राह्मण को दान कर दिया। यानी कि जिसके पास जो भी संपत्ति थी, जो भी धन था, वो सब उसने किसको दान कर दिया, एक ब्राह्मण को, और खुद अपनी पत्नी और बच्चों के साथ जंगल में रहने चले गए, ठीक है। तो ये जो है इस पे आधारित है ये मूर्ति, ठीक है। यानी उन्होंने ब्राह्मण को किस तरह से दान कर दिया सब कुछ और उसके बाद अपनी पत्नी और बच्चों के साथ जा रहे हैं जंगल, तो वही चीज़ यहाँ पर दिखाया गया है, ठीक है। पूरी स्टोरी इसमें गढ़ी गई है, तो इसीलिए कहा गया पत्थर पर गढ़ी एक कथा, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं टॉपिक। देखिए, मूर्तिकला में नेक्स्ट टॉपिक आता है, सब टॉपिक इसका छोटा सा, उपासना के प्रतीक। तो इसमें क्या है कि कुछ ऐसी मूर्तिकला जो उपासना के प्रतीक चिन्ह के रूप में इस्तेमाल किए गए हैं, ठीक है। ऐसी मूर्तिकला जो उपासना से जुड़े हुए हैं, ठीक है, पूजा पाठ से। तो देखिए, इसमें क्या है कि शुरुआती मूर्तिकारों ने बुद्ध को मानव के रूप में ना दिखाकर उनकी उपस्थिति, ठीक है, प्रतीकों के माध्यम से दिखाने का प्रयास किया है। यानी कि शुरुआत में क्या हुआ, जो भी मूर्तिकला बनती थी तो उसमें बुद्ध को डायरेक्ट नहीं दिखाते थे कि वो एक मानव है और उसको उनको बना के दिखाया गया, नहीं, उनको क्या किया गया, उनको प्रतीक के रूप में दिखाया गया, ठीक है, प्रतीक चिन्ह के रूप में। कैसे, पहला देखिए, बौद्ध वृक्ष की पूजा की जा रही है और इसके बीच रिक्त स्थान बुद्ध की ध्यान की दशा को दिखाया गया। यानी आप पहला देख सकते हैं, ये जो चित्र है इसमें क्या है कि एक वृक्ष दिख रहा है आपको, ये जो छोटा सा वृक्ष दिख रहा है, ठीक है, और इसके चारों ओर जो है ये लोग जो हैं बैठे हुए हैं।
और ये क्या दर्शाता है, यहाँ पर बुद्ध की ध्यान की दशा को, ठीक है। डायरेक्ट बुद्ध को नहीं दिखाया गया यहाँ पर, बल्कि एक खाली स्थान है यहाँ पर पेड़ के इधर। तो ये क्या दर्शा रहा है, बुद्ध की ध्यान की दशा को, कि वो पेड़ के छाँव के नीचे बैठकर ध्यान करते थे। तो यहाँ पर उसको एक तरह से प्रतीक चिन्ह के माध्यम से दिखाया गया है कि मूर्तिकला में प्रतीक चिन्ह के माध्यम से ये दर्शाया गया है कि बुद्ध जो है वो ध्यान लगा रहे हैं अभी, ठीक है। तो उनको ना दिखा के उनके प्रतीक चिन्ह को दिखाया गया कि वो पेड़ के नीचे बैठे हुए थे। तो पहला क्या है कि बोधि वृक्ष की पूजा की जा रही है, इसके बीच रिक्त स्थान बुद्ध की ध्यान की दशा को दर्शाता है। तो पहला क्लियर है। दूसरा देखिए क्या है, स्तूप महापरिनिर्वाण के प्रतीक बन गए, इसलिए स्तूप की भी पूजा कर रहे हैं। अब देखिए नेक्स्ट है कि स्तूप, तो स्तूप भी क्या है, यहाँ पर डायरेक्ट महात्मा बुद्ध को नहीं दिखा के स्तूप को दिखाया गया। तो स्तूप जो है वो महापरिनिर्वाण को दर्शाता है। किसके महापरिनिर्वाण को, तो महात्मा बुद्ध के। तो पहले महापरिनिर्वाण का मतलब समझते हैं। देखिए महापरिनिर्वाण यानी कि जब महात्मा बुद्ध जो है इस दुनिया को छोड़ के चले गए थे, यानी कि वो जो है उनकी मृत्यु हो गई थी, तब क्या हुआ, उसके बाद ही तो स्तूप बनाए गए, उनकी अस्थियाँ या उनसे जुड़ी जो भी महत्वपूर्ण सामान थे उनको जो है ज़मीन में दफनाया गया, उसके ऊपर जो है फिर स्तूप का निर्माण किया गया। तो स्तूप क्या है, स्तूप एक उपासना का प्रतीक है और ये क्या बताता है, ये बताता है महात्मा बुद्ध के महापरिनिर्वाण की, ठीक है, जब वो इस दुनिया को अलविदा कह गए थे तब को, ठीक है। तो आपको बस यही ध्यान रखना है कि हर प्रतीक चिन्ह में कौन सी चीज़ क्या दर्शा रही है। ये जो है बुद्ध की ध्यान की दशा को दर्शाता है और ये जो है महापरिनिर्वाण को दर्शाता है। अब देखते हैं तीसरा, उसके बाद देखिए ये जो स्तंभ है, ठीक है, इस स्तंभ से जुड़ा क्या है कि यहाँ पर भी बुद्ध को नहीं दिखाया गया, लेकिन ये बुद्ध से ही जुड़ा हुआ है। वो कैसे, देखिए यह चक्र बुद्ध द्वारा सारनाथ में दिए गए पहले उपदेश का प्रतीक है। यानी जब महात्मा बुद्ध ने, जब उनको ज्ञान प्राप्त हो गया था, ठीक है, तो उन्होंने क्या किया, लोगों को उपदेश देना शुरू कर दिया, उनको जो है सही रास्ता दिखाना शुरू किया, काफ़ी सारे अच्छे अच्छे विचार उन्होंने लोगों को बताए। तो इससे क्या है, उन्होंने सबसे पहला उपदेश कहाँ दिया था, सारनाथ में। इस तरह की बातें कहाँ स्टार्ट की थी, सारनाथ से। तो सारनाथ में उन्होंने सबसे पहला अपना उपदेश दिया था, अपने विचार साझा किए थे लोगों के साथ। तो ये उसी चीज़ को दर्शाता है, ठीक है। तो यह चक्र बुद्ध द्वारा सारनाथ में दिए गए पहले उपदेश का प्रतीक है। तो क्लियर आपको, पहला जो वृक्ष है बोधि वृक्ष, ये क्या दर्शाता है, बुद्ध की ध्यान की दशा को, ठीक है। उस, उसके बाद ये जो स्तूप है ये महापरिनिर्वाण को दर्शाता है, और उसके बाद जो स्तंभ है ये क्या दर्शाता है, सारनाथ में दिए गए पहले उपदेश को। क्लियर आपको, उपासना के ये प्रतीक थे, ठीक है, ये प्रतीक चिन्ह के रूप में थे, ना कि बुद्ध को दिखाया गया, ठीक है, बल्कि बुद्ध से जुड़े थे लेकिन उनके प्रतीक चिन्ह के रूप में दिखाया गया इन्हें। अब उसके बाद आते हैं मूर्तिकला में लोक परंपराएं, ठीक है। तो लोक परंपराएं इसमें मैं आपको समझाता हूँ। देखिए शुरुआत में क्या था कि कई ऐसे लोग थे जो बुद्ध से जुड़े नहीं थे, बुद्ध धर्म में शामिल नहीं थे, वो हिंदू धर्म या जो भी धर्म थे उन सभी धर्म में शामिल थे, ठीक है। तो क्या हुआ कि कुछ, कि कुछ लोग जो हैं हिंदू धर्म को छोड़ के बौद्ध धर्म को अपना रहे थे, ठीक है। तो वो क्या कर रहे थे कि पहले जिस धर्म में थे, फॉर एग्जाम्पल अगर वो हिंदू धर्म में थे तो हिंदू धर्म में जो भी वो आस्था था उनका, जो भी विश्वास था, उन्होंने उन आस्था और विश्वासों को जब वो बौद्ध धर्म में शामिल हो गए तो उन आस्था विश्वासों को बरकरार रखा, ठीक है। तो उससे क्या हुआ कि पुरानी जो आस्था थी और पुराने जो उनके विचार थे वो अब बौद्ध धर्म से भी मिल गए, ठीक है, वो अब बौद्ध धर्म से भी मिल गए। अब आपको समझाता हूँ, ध्यान से देखिए। कई ऐसी मूर्तियाँ थी जो सीधे बौद्ध मत से जुड़ी ही नहीं थी, ठीक है, बौद्ध मत से यानी बौद्ध धर्म से नहीं जुड़ी हुई थी।
जो लोग बौद्ध धर्म में आए उन्होंने बौद्ध धर्म से पहले के आस्था और विश्वासों को अपने बौद्ध धर्म से जोड़ दिया, ठीक है। यानी कि जो पहले नए नए बौद्ध धर्म में आए हैं, यानी कि जो नए नए बौद्ध धर्म में शामिल हुए थे, उन्होंने पहले वाले आस्था और पहले वाले विश्वासों को बौद्ध धर्म से ही जोड़ दिया। जैसे कि पहले क्या लोग करते थे कि जो बौद्ध धर्म से नहीं जुड़े थे वो शालभंजिका पर विश्वास रखते थे, तो जैसे ही बौद्ध धर्म में शामिल हुए उन्होंने शालभंजिका पर विश्वास खोया नहीं बल्कि और बनाए रखा विश्वास, ठीक है। तो बौद्ध धर्म को भी अपनाया और शालभंजिका पर भी विश्वास रखते थे। तो उन्होंने क्या किया, शालभंजिका की मूर्ति बनाना शुरू कर दिया। बौद्ध धर्म से जुड़े जो स्तूप है तो उन स्तूपों के जो तोरण द्वार है तो उन पर जो है उन्होंने शालभंजिका की मूर्ति बनाई। तो ये क्या दर्शाता है कि जो लोग हिंदू धर्म में या किसी और धर्म में थे तो वो बौद्ध धर्म में जुड़ने के बाद भी, ठीक है, उन्होंने जो है अपनी विश्वास को बनाए रखा। तो इससे क्या हुआ कि बाकी चीज़ें भी जुड़ गई। तो इसमें है शालभंजिका की मूर्ति। तो लोग क्या विश्वास करते थे इसके बारे में, कहा जाता है कि शालभंजिका द्वारा छूने से वृक्षों में फूल खिल उठते हैं और फल होने लगते हैं, ठीक है। क्लियर है कि कुछ लोग जो नए नए बौद्ध धर्म में शामिल हुए थे तो उन्होंने अपने विश्वास को बनाए रखा और जैसे कि शालभंजिका की मूर्ति उन्होंने बनाना शुरू कर दिया बौद्ध धर्म के जुड़ने के बाद भी, ठीक है। तो उनका मानना था कि शालभंजिका द्वारा छूने से क्या होता है कि वृक्ष में फूल खिल उठते हैं और फल होने लगते हैं, ठीक है। उसके बाद दूसरा क्या था कि माया या गजलक्ष्मी, ठीक है, कहा जाता था। तो गजलक्ष्मी की मूर्ति भी मिली है, ठीक है, ये भी बौद्ध धर्म से जुड़ी नहीं थी, लेकिन जो लोग नए नए बौद्ध धर्म में शामिल हुए थे उनका ये विश्वास था, ठीक है, इसलिए उन्होंने बौद्ध धर्म में रहकर भी इस चीज़ों को बरकरार रखा, ठीक है, और इन चीज़ों पर तब भी विश्वास करते थे। तो इसमें क्या था, लोगों का मानना था कि गजलक्ष्मी सौभाग्य लाने वाली देवी है, ठीक है, सौभाग्य लेके आती है, लक लेके आती है, ठीक है, तो ऐसा मानना था लोगों का। तो बौद्ध धर्म में जुड़े रहे और अपने जो पुराने विश्वास थे उसके अकॉर्डिंग जो है बौद्ध धर्म में जुड़कर उन्होंने इस मूर्ति का भी निर्माण कर दिया, ठीक है, क्लियर है। उसके बाद है सांची में सर्प की मूर्ति। तो सांची के स्तूप में सर्प की भी मूर्ति मिली है। तो ये जो है सर्प की मूर्ति क्या दर्शाता है, ये बौद्ध धर्म से जुड़ा है नहीं। तो जो लोग नए नए बौद्ध धर्म में शामिल हुए थे और जो लोग सर्प की भी पूजा करते थे वो बौद्ध धर्म में जुड़ने के बाद भी सर्प की पूजा करते थे। तो इसलिए क्या किया उन्होंने, बौद्ध धर्म से इसको जोड़ दिया और इस तरह से सांची का स्तूप में भी सर्प की मूर्तियाँ मिल गई, ठीक है। तो क्लियर है, लोक परंपराएं, जो लोग पहले भी जिन परंपराओं को अपनाते थे उनको बौद्ध धर्म से जोड़ दिया, क्लियर है। तो शालभंजिका, गजलक्ष्मी और सांची का सर्प, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है महायान बौद्ध मत का विकास। तो ये बहुत ही ईजी है, ठीक है, महायान बौद्ध मत का विकास। इस टॉपिक में आपको दो बातें याद रखनी है। देखिए, तो इसमें क्वेश्चन आएगा कि महायान किसे कहते हैं। तो महायान कौन होते हैं? बौद्ध धर्म की वह परंपरा जिसमें बोधिसत्व को माना जाता है, ठीक है, किसको? बोधिसत्व को, ये वर्ड नहीं बोलना है, बोधिसत्व को माना जाता है, उसे कहते हैं महायान परंपरा, ठीक है, उसे कहते हैं महायान। अब आप पूछेंगे कि बोधिसत्व क्या होता है, तो देखिए बोधिसत्व जैसे कि किसी और धर्म में क्या होता है, साधु होते हैं, संत होते हैं, ठीक है, तो वो क्या करते हैं, यू नो मतलब लोगों का कल्याण करना, ठीक है, वो वो ऐसा दावा करते हैं, ठीक है, कि वो लोगों के भलाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे कुछ साधु संत होते हैं, ठीक है। तो उसी तरह से क्या था कि महायान में भी कुछ ऐसे बोधिसत्व होते थे, उन्हें क्या कहते थे, साधु ना कह के सत्य, ठीक है। तो बोधिसत्व होते थे जो अपने पुण्य से, अपने अच्छे कर्मों से लोगों का कल्याण करते थे, लोगों की सहायता करते थे, ठीक है। तो ये क्या है कि ऐसी परंपरा जिसमें बोधिसत्व को माना जाता था उसे महायान कहते हैं, ऐसी परंपरा को महायान कहते हैं। क्लियर है। तो देखिए बोधिसत्व अपने पुण्य से दूसरों की सहायता करते थे, ठीक है, यानी जैसे आज के टाइम में साधु होते हैं, ठीक है, इस तरह से बौद्ध धर्म में भी एक बोधिसत्व होते हैं जो अपने पुण्य से, अपने अच्छे कर्मों से जो पुण्य कमाया है उससे दूसरों की सहायता करते हैं। अब देखिए कि महायान के जो अनुयायी है, यानी जो महायान में शामिल लोग होते थे, ठीक है, जो बोधिसत्व को मानते थे, ऐसे लोग क्या करते थे, दूसरे बौद्ध परंपराओं के लोगों को हीनयान कह के पुकारते थे, ठीक है। क्या कहते थे, हीनयान के अनुयायी। अब मैं समझाता हूँ आपको, ध्यान से समझिए। देखिए कुछ लोग तो बोधिसत्व को मानते थे, लेकिन ज़रूरी थोड़ी है सभी माने, तो कुछ लोग ऐसे भी थे जो बोधिसत्व को मानते ही नहीं थे, ठीक है। तो ऐसे में क्या होता था कि जो महायान के लोग हैं वो उन लोगों को जो बोधिसत्व को नहीं मानते थे उन्हें कहते तुम हीनयान, ठीक है, यानी उन्हें हीनयान कहते थे, ठीक है। तो आपको अब समझ में आया, जो बोधिसत्व को मानते थे वो महायान हो गए, जो बोधिसत्व को नहीं मानते थे तो महायान उन्हें कहते थे तुम हीनयान हो। लेकिन वो खुद जो बोधिसत्व को नहीं मानते थे वो खुद को हीनयान थोड़ी कहेंगे, वो कहते थे खुद को थेरवाद, ठीक है, थेरवाद। ये नाम जो हीनयान आप सुन रहे हैं ये तो महायान ने दिया था, ठीक है, लेकिन इनको जो है क्या कहलवाना खुद को पसंद था, तो वो खुद कहते थे अपने आप को थेरवाद, ठीक है। समझ में आ रहा है आपको? तो क्लियर है आपको थेरवाद भी किसे कहते हैं, यानी कि थेरवाद वो व्यक्ति जो बोधिसत्व को नहीं मानते थे, ठीक है, और तो वो खुद को क्या कहते थे, खुद को थेरवाद कहते थे। लेकिन महायान वाले कहते थे तुम तो बोधिसत्व को मानते ही नहीं, तुम तो हीनयान हो, ठीक है, तो वो हीनयान कहते थे। लेकिन जो बोधिसत्व को नहीं मानते थे वो खुद को थेरवाद कहते थे। क्लियर है? तो उम्मीद आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट टॉपिक है पौराणिक हिंदू धर्म का उदय। तो ये भी बहुत ईजी है, इसमें कुछ नहीं ज़्यादा याद रखना। देखिए तो इसमें क्या है, देखिए हिंदू धर्म में वैष्णव और शैव परंपरा है। कितनी परंपरा है? दो, वैष्णव और शैव। नाम से पता चल रहा है वैष्णव यानी कि जो लोग विष्णु भगवान को मुख्य देवता मानते हैं और उनकी पूजा करते हैं। और एक है शैव परंपरा, तो इसमें जो है मुख्य देवता किसे मानते हैं, शिव को, ठीक है, भगवान शिव को मानते हैं और उनको जो है लिंग के रूप में, शिवलिंग के रूप में पूजा करते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए ध्यान से कि वैष्णव, वैष्णव क्या थे कि भगवान विष्णु की विभिन्न अवतारों के रूप में पूजा करते थे। कितने अवतार थे कुल मिलाकर? दस, ठीक है। तो विष्णु भगवान की अवतारों के रूप में पूजा करते थे तो वो वैष्णव कहलाते थे, ओके। अब उसके बाद शैव के बारे में, तो भगवान शिव की पूजा शिवलिंग के रूप में करते थे तो वो क्या कहलाते थे, शैव। तो यही है पौराणिक हिंदू धर्म का उदय, इसमें खासतौर से यही याद रखना है, ठीक है। ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें ये नहीं है। अब इसमें एक और टॉपिक है थोड़ा सा मंदिर के बारे में, वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसमें देखिए मंदिरों का बनाया जाना, ठीक है, मंदिर कैसे बनाए जाते थे, कैसे मंदिर होते थे उस टाइम पर। तो शुरू में मंदिर चौकोर कमरे की तरह होता था, जैसे आज के टाइम में चार कमरे होते, चार दीवारी होती है, ठीक है। तो शुरुआत में मंदिर जो है चौकोर कमरे जैसे होते थे, जिसे गर्भगृह कहते थे, ठीक है। क्या? गर्भगृह। शुरू में मंदिर चकोर कमरे की तरह होते थे जिसे गर्भगृह कहा जाता था। क्लियर है। उसके बाद है धीरे धीरे, ठीक है, धीरे धीरे गर्भगृह के ऊपर ऊंचा ढांचा बनाया गया जिसे शिखर कहा गया, ठीक है। यानी धीरे धीरे क्या कर दिया गया कि फॉर एग्जांपल ये चार दीवारी है, ओके, तो अब क्या हुआ कि चार दीवारी के ऊपर छत वाले एरिया पे क्या कर दिया गया कि ऊपर से एक इस तरह की संरचना बना दी, ठीक है। मंदिर में आपने देखा होगा ऊंचाई सा कुछ जा रहा होता है, ठीक है, तो इसे शिखर कहते थे। क्या कहते थे? शिखर, यानी ऊंचा। तो यहाँ पे वही बताया गया, धीरे धीरे गर्भगृह के ऊपर, ठीक है, ऊपरी हिस्से पर ऊंचा सा ढांचा बनाया गया जिसे शिखर कहा जाता था। क्लियर है। उसके बाद और चेंजेस क्या है, अब मंदिर के साथ साथ सभा स्थल, ठीक है, यानी सभा स्थल जहाँ पे मिलके पूजा पाठ या बहुत सारे लोग एक साथ बैठ के पूजा पाठ कर सकते हैं, ठीक है। ऊंची दीवार, ठीक है, ऊंची ऊंची दीवारें होने लगी और तोरण, ठीक है, ये सारी चीज़ें जो है वो ऐड कर दी गई, यानी कि ऊंची दीवारें, सभा स्थल, तोरण वगैरह जो है बनाना शुरू कर दिया, मंदिर में बदलाव आता गया, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, कुछ मंदिर पहाड़ी को काट कर बनाए जाते थे, यानी अब धीरे धीरे कुछ अलग किस्म के भी मंदिर होने लगे। आ, क्या किया गया, जो पत्थर हैं या पहाड़ हैं, बड़े बड़े पहाड़ हैं, चट्टाने हैं, उसको काट के गुफा के टाइप में बनाकर और उसके बाद उसको मंदिर का आकार दिया गया, ठीक है। तो उसका एक उदाहरण पूछा जा सकता है एक मार्क्स में, वो है कैलाश मंदिर, ठीक है। क्या है? कैलाशनाथ मंदिर, ठीक है। क्लियर है आपको। तो मंदिर बनाया जाना यही है। शुरुआत में मंदिर जो है चकोर कमरे की तरह होते थे और जिसे गर्भगृह कहते थे। धीरे धीरे ऊंचा शिखर बनाया गया, ठीक है, टॉप इस तरह से शिखर बनाया गया। उसके बाद क्या था कि अब मंदिर में क्या था, सभा स्थल भी होने लगे, ऊंची दीवारें, तोरण इत्यादि सब बनाए जाने लगे, ठीक है। और कुछ मंदिर जो है पहाड़ काट कर बनाए गए थे, उदाहरण कैलाश मंदिर। तो उम्मीद है आपको ये सब चीज़ें जो है वो क्लियर होगी, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.